Hello everyone, welcome to my channel nursing Sakhi. आज स्पेशल लेक्चर होने वाला है प्रेगनेंसी प्रेग्नेंट लेडी के बारे में, जो इस वक्त जिनकी, जिन्होंने pregnancy कंसीव की हो, जो गर्भवती हैं, उन आ, सभी महिलाओं के लिए आज का मेरा ये लेक्चर है, जिसमें वो क्या जानेंगे, जिसमें वो जानेंगी ten pregnancy care tip in cold season during pregnancy. तो इस इन भयानक सर्दियों में, इन कड़ाके की ठंड में वो टेन कौन कौन सी केयर टिप है जो प्रेग्नेंट लेडी जान करके और अपना बचाव कर सकती हैं और अपने साथ साथ अपने क्या कर सकती हैं, अपने बच्चे का भी बचाव कर सकती हैं। तो मेरी ये वीडियो बिल्कुल आप देखें और इस तरह से टेन केयर टिप है उसको अपना करके और आप एकदम अपने सुरक्षित प्रसव कराएँ और आपका, आप भी स्वस्थ रहें और आपका बच्चा भी बिल्कुल स्वस्थ रहे। इसी कामना के साथ ये, ये आज का ये लेक्चर है और आप इस वीडियो को हमारे ज़रूर देखें, जिसमें मैंने सबसे पहला क्या लिखा है, सबसे पहले लिखा है मेंटेन टेम्परेचर ऑफ रूम, यानी आप जिस कमरे में रहती हैं, जिसमें आप अ, सोती हैं, निवास करती हैं, उस कमरे के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए आपको उस कमरे के जो खिड़की हैं, जो वेंटिलेशन के लिए अदर चीज़ें लगी होंगी, उसको प्रॉपर वे में बंद कर दीजिए और उस पर मोटे पर्दे ला करके, कर्टन ला करके उस पर लगा दीजिए, ताकि आपका जो ऐसा करने से आपके रूम में बाहर की बहुत बिल्कुल ठंडी हवा नहीं आए, जिससे कि आपके कमरे का टेम्परेचर बिल्कुल डाउन हो जाए। तो इस तरह से आप पहला केयर तो ये करिए कि अपने जो भी कमरा है उसको थोड़ा सा आप मेंटेन कर लीजिए। दूसरा क्या है, हेल्दी डेली रूटीन, यानी जो एक बहुत सिंपल बात है कहने के लिए तो हेल्दी डेली रूटीन, लेकिन जो आपके डेली के रूटीन होते हैं उसको अपने आप को हेल्दी बनाने के लिए डेली के रूटीन को एक निश्चित समय पे करना भी और डेली रूटीन को फॉलो करना भी बहुत बड़ा टास्क होता है। जैसे कि हम नियत अर्ली मॉर्निंग उठें और अपने सारे कार्यों को करें और समय समय पे अपने भोजन लें, क्योंकि अब तो आपको पहले से अधिक भोजन लेना है, तो आप थोड़ा सा और अर्ली मॉर्निंग उठेंगी, अपने सारे कार्यों को निपटा लेंगी, तभी तो आप छोटे छोटे मील ले सकती हैं, क्योंकि इस वक्त आप बहुत सारा खाना एक साथ नहीं खा सकते हैं, तब डाइजेशन में प्रॉब्लम होने लगती है, आपको भी दिक्कत होती है। तो आप क्या इस वक्त गर्भवती लेडी क्या करती है, वो छोटे छोटे मील लेती है, अपने खाने जो खाने के लिए है, जो बैलेंस डाइट है उनकी, उस थाली को वो थोड़ी मात्रा में कई कई बार लेती है, जिससे कि उनका डाइजेशन सही हो। तो इस तरह छोटी बात है लेकिन है बहुत महत्वपूर्ण बात सारे गर्भवती महिलाओं के लिए। तो आप दूसरी बात तो बिल्कुल ये जानें कि आपको थोड़ा सा अपने आप को एक्टिव रखना है, ठीक। और तीसरा क्या है, रेगुलरली एक्सरसाइज, यानी ये सुनने में तो बड़ा लगा गर्भावस्था के समय एक्सरसाइज कैसे होगी, लेकिन हाँ आप बिल्कुल अब ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल इन कड़ाके की ठंडियों में, भयानक सर्दियों में आप बिल्कुल बिस्तर के अंदर रहेंगी, सोए रहेंगी, तो इससे भी तमाम तरीके के प्रॉब्लम आपको होने तय हैं। तो आपको इसमें भी अपने आप को एक्टिव रखना है। इंडोर ही आप वॉक कर सकती हैं। आप जो हल्के फुल्के जो आपके डॉक्टर एडवाइस करते हैं उनसे पूछ करके, जैसे कि अनुलोम विलोम, सिंपल बहुत सारे एक्सरसाइज है, उसको आप फॉलो अप कर सकते हैं। तो तीसरी मेरी यही सलाह है कि आप हल्के फुल्के व्यायाम ज़रूर इन सर्दियों में भी करें, ठीक। और चौथी सलाह क्या है? चौथी हमारी एडवाइस है कि वॉश your hand properly. ये भी बहुत सिंपल है, लेकिन बहुत ही जो शरीर के लिए अगर हम इसको सही तरीके से फॉलो नहीं करते हैं तो इन्फेक्शन का चांस सबसे ज़्यादा यही होता है। क्योंकि हम लोगों ने कोरोना में देखा ना कितना हाथ धुल धुल धुलने के स्टेप बताए गए, सब लोग अवेयर हो गए कि हाँ हमको धुल के ही खाना है, धुल के कोई चीज़ लाते थे तो पहले रखते थे, फिर अपने हाथों को प्रॉपर वे में अच्छी तरीके से धोते थे। तो इस वक्त भी आपको प्रॉपर वे में हैंड वॉशिंग करनी है, क्योंकि अगर सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन इसी के द्वारा, हाथ के द्वारा ही आपके शरीर के अंदर जाता है। जैसे सांस से जब भी आप कुछ खाती पीती तो ज़रूर धुलें, नहीं धुलेंगी तो बहुत इन्फेक्शन इन्फेक्शन लगने के इससे चांस होते हैं। तो आपको अपने हाथों को बिल्कुल प्रॉपर वे में धुलना चाहिए, जिससे कि आप अपना बचाव कर सकें और अपने बच्चे का भी बचाव सक कर सकें और आपको किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन ना लगे, ना आपके शरीर में किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन पहुँचने ना पाए, ठीक। अब पांचवी सलाह क्या है, ये भी बहुत आज जो टेंशन इसमें एडवाइस हमने लिखी है बहुत सिंपल है, लेकिन बहुत सिंपल है लेकिन आपकी सेहत के लिए बहुत कारगर है। तो पांचवी सलाह क्या है, ड्रिंक प्लेंटी वाटर, यानी कि आपको इस ठंडी के दिनों में, इन सर्दी के दिनों में, इस कड़ाके ठंड में भी आपको खूब सारा पानी पीना है। आप ये सोचेंगे अरे सर्दी है तो थोड़ा लोग अवॉइड करते हैं पानी को, थोड़ा कम ही पीते हैं कि अरे इतनी ठंडी तो खुद ही एटमॉस्फेयर में है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। आपको इस वक्त बहुत सारे पानी की ज़रूरत होती है दिन भर में। जैसे आप सात आठ ग्लास होता है ना पानी की एक दिन में चाहिए कम से कम पीना, तो उसको आप सर्दियों के दिनों में भी फॉलो करिए और अपने बानो पानी को थोड़ा सा गुनगुना कर लीजिए, एकदम कोल्ड वाटर नहीं पीना है, हल्का गुनगुना करके, और एक ही बार भी नहीं पी सकती तो इसको सिप सिप करते हुए आप धीरे धीरे ही पिएं, लेकिन पानी आप ज़रूर सात से आठ ग्लास इन सर्दियों में भी पिएं। फिर छठा एडवाइस है कि प्रॉपर मील ऑफ प्रेगनेंसी। हाँ, इस वक्त जो सीजनल जितनी हरी पत्तेदार सब्जियां आ रही हैं, जितने फ्रूट आ रहे हैं, वो आप बिल्कुल लें, क्योंकि ये सब आपका आयरन बढ़ाएगा गर्भावस्था में, प्रेगनेंसी में। इससे अच्छा आपको कोई मील मिलने वाला नहीं है, कोई वेजिटेबल मिलने वाला नहीं है। अभी जितनी हरी पत्तेदार सब्जियां आ रही हैं, बस एक काम करना है कि इनको प्रॉपर वे में उचित तरीके से बिल्कुल वॉश करके और अच्छे तरीके से साफ़ सुथरा करके ही आपको खाना है, तो उसका आप ध्यान रखें। और जितनी बथुआ, पालक और मेथी सबके पत्तेदार सब्जियां आ रही हैं उनको आप भरपूर मात्रा में लें। इसमें आयरन के साथ साथ बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो कि प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, तो बिल्कुल आप अपने जो भी आपका बैलेंस डाइट है उसमें इस सीजनल जितने फ्रूट और वेजिटेबल हैं उनको शामिल करें और थोड़ी थोड़ी देर में आप अपना लेकर के और बैलेंस डाइट खाते रहें। और फिर सातवां आपके लिए एडवाइस क्या है, वियर वुलन क्लॉथ। जी हाँ बिल्कुल, आप इंडोर में रहें या आउटडोर जाएं, अपने वुलन क्लॉथ को हमेशा पहने, वियर करें ताकि आपको किसी तरीके से कोई ठंड न लगे, क्योंकि ठंड लगने से भी कोल्ड डायरिया होती है, फीवर होता है, बहुत सारी चीज़ें शुरू हो जाती हैं जो कि सेहत के लिए आपके लिए सही नहीं है, गर्भावस्था में आपके लिए सही नहीं है। तो आपको अपना बचाव करने के बचाव करना है ताकि आप बच्चे को अपने अंदर सुरक्षित रख सकें। तो इसके लिए आपको सारे अपने प्रॉपर वे में वुलन क्लॉथ पहनने हैं। आप इसके लिए भारी भरकम नहीं पहनना चाहती तो आप पतले पतले स्वेटर लेकर के भी एक के बदले दो तीन स्वेटर पहन सकती हैं, क्योंकि लेयर में अगर आप कोई चीज़ ठंडी में पहन लेते हैं तो उससे भी बचाव होता है, उससे भी ठंड कम लगती है। तो इस तरह से आप अपने वुलन क्लॉथ का बिल्कुल ध्यान दें इन सर्दियों में। और आठवां क्या आपके लिए एडवाइस है, रूटीन चेकअप। हाँ बिल्कुल, जो आप चेकअप कराने जाते थे, जिस तरह से जाते थे, पंद्रह दिन पे अभी इस वक्त जाते हो या एक महीने में जाते थे, जैसे भी जाते थे आप वो सर्दियों में भी जाइए और चेकअप कराइए। और जब भी आउटडोर आप निकलिए बस अपना ख्याल रखिए कि आपको कैप, सॉक्स, ग्लव्स और स्वेटर ये सब पहन के बस जाना है। तो अपना डेली रूटीन चेकअप को ज़रूर फॉलो करें। और क्या है नौवां नौवां stay indoor as much possible. ठंडी के दिनों में आप ज़्यादा संभव हो, जितना संभव हो आप इंडोर रहने की कोशिश करें और जब ज़रूरत लगे तभी आपको बाहर जाना चाहिए, क्योंकि इस वक्त वैसे भी नहीं जाइए, क्योंकि अगर आपको ठंडी लगती है तो सोचिए कि कोल्ड हो जाता है, खांसी की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, जिससे आपको और नुकसान पहुँच जाए, पहुँचने वाला, पहुँच जाएगा। तो इससे बचने के लिए बचाव का यही तरीका है कि इस वक्त आप थोड़ा सा बाहर जाना ही अवॉइड कर दें, बहुत ज़रूरी हो तभी आप जाएं। फिर दस एडवा दसवां एडवाइस आपके लिए है rest and sleep in proper way of pregnancy. Pregnancy में सबसे बड़ी बात है कि जब भी आप सोएं तो वहाँ का जैसे ना कहें ना, पहले सबसे पहले बताया कि रूम का टेम्परेचर मेंटेन होना चाहिए, तभी आपको अच्छी नींद आएगी मेंटेन करके। और जो है कि जब भी सोएं तो वो लेफ्ट साइड ही सोएं, क्योंकि pregnancy में माना जाता है, गर्भावस्था में माना जाता है कि अगर हम बाएं करवट सोते हैं तो शिशु को जो चीज़ें हमसे मिलती हैं, ऑक्सीजन वगैरह, वो सारी प्रॉपर वे में मिलती हैं। तो अक्सर इसमें बाएं करवट थोड़ा हो करके सोना चाहिए कुछ देर के लिए। और रात में, इसे दिन में भी आपको आराम करना है और एक दो घंटे आराम कर लीजिए और रात में भी सात आठ घंटे की अच्छी नींद लीजिए। तो आपको प्रॉपर वे में अपना ख्याल रखना है कि सारी चीज़ों को आप फॉलो करें ताकि आप बिल्कुल स्वस्थ और सुरक्षित रहें, ताकि आने वाले दिनों में आप बिल्कुल आपके आपका प्रसव जो है वो सुरक्षित हो सके और आप भी स्वस्थ रहें, आपका बच्चा भी स्वस्थ रहे। इसी शुभकामना के साथ आज का लेक्चर मैं समाप्त करती हूँ।
Thank you every mom, thank you, क्योंकि ये मेरा लेक्चर मॉम के लिए ही था। तो सभी मॉम को मेरी तरफ से शुभकामनाएं and thank you very much. Thank.